जय श्री राम जी। आपके अपने प्यारे YouTube channel organic roof gardening यानी कि ORPV पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह जो आप सामने देख रहे हैं, यह मेरा 24 इंची का एक ग्रो बैग है। आज मैं इस ग्रो बैग के अंदर आपको तैयार करके दिखाऊंगा अपना लस्सी का फंगीसाइडल। अब यह देखिए, अब इस मिट्टी के अंदर मैं एक जगह बनाऊंगा एक मिट्टी की मटकी के लिए, जिसके अंदर के वो फंगीसाइडल तैयार होना है। अभी मैं ये मिट्टी की मटकी के लिए जगह बना रहा हूँ खुरपे से, और ये जो फंगीसाइडल मैं बनाने जा रहा हूँ, मैं तो इसको मिट्टी का सोना ही कहता हूँ। यह फंगीसाइडल भी है, यह रिपेलेंट भी है, यह रोगनाशक भी है, यह उर्वरक भी है, क्योंकि लस्सी है, यह एक उर्वरक भी है। यह देखिए, यह अब एक जगह बना दी है मैंने इसमें। इसके अंदर अब मैं मटकी को सेट करता हूँ। यह लीजिए, यह मैं बाज़ार से एक मटकी लेकर आया हूँ। इस मटकी को मैं बाज़ार के इसके अंदर आपको सेट करके दिखाता हूँ। यह मैंने मटकी को इसके अंदर सेट कर दिया है और मैंने अपनी घर पर ही दही जमाई हुई है। वो भी जो दही भी जमाई है वो भी मिट्टी के बर्तन में ही जमाई हुई है, बाज़ार से नहीं, मिट्टी के बर्तन में ही। ये मिट्टी के बर्तन में जमाई हुई दही मैंने इसके अंदर डाल दी है। अब इस दही के अंदर मेरे को इसकी ताकत बढ़ाने के लिए कुछ डालने हैं नीम के पत्ते। यह नीम का मेरा अपना पेड़ है। कोशिश करते हैं बाहर से कोई चीज़ ना लेनी पड़े, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों का अपने ही घर से जो प्रयोग कर सकते हैं वो करें, ताकि जिसे बहुत से लोग आजकल कह रहे हैं जीरो बजट की खेती के बारे में भी बात करते हैं। यह है मेरा मोरिंगा, जिसे हम ड्रम स्टिक भी कहते हैं। कुछ पत्तियां मैंने इसकी काट ली हैं, इसकी टिप काट ली हैं, ताकि यह लीफी भी हो जाए और वो मेरी इस्तेमाल भी हो जाए। यह मेरा 100-150 ग्राम का एक पात्र है। यह मैंने वही दही जो मटकी में डाली है, मिट्टी की मटकी में, उसी में मैंने इसमें कुछ दही भी डाल ली है और यह मैंने इसके अंदर डाल दी हैं नीम की पत्तियाँ। अब मैं डाल रहा हूँ इसके अंदर सुहांजना। नीम की पत्ती और सुहांजना दोनों मैंने दही जो तांबे के पात्र में इसमें डाल दिया है। आप दही के अंदर तांबे के पात्र की जगह बिजली की तारों में से तांबा निकलता है, आप उसको भी डाल सकते हैं, किसी प्लेट को भी डाल सकते हैं और किसी और भी तांबे की चीज़ को आप डाल सकते हैं। तांबा खुद भी एक बहुत अच्छा फफूंदनाशक है और लस्सी खुद भी एक बहुत अच्छी फफूंदनाशक है, और दोनों मिलकर बहुत अच्छी उनकी ताकत बढ़ जाती है। और जब उसमें ऑर्गेनिक इस तरह की चीज़ें, नीम की पत्तियाँ, सुहांजना डाल वगैरह डाल देते हैं तो वो और भी बढ़िया सुहांजना बन जाता है। और भी आपको तेज़ करना हो तो आपके इसे, इसके अंदर आक, धतूरा, अरंडी, इस तरह की चीज़ें डाल सकते हैं, उससे उसकी ताकत और ज़्यादा हो जाती है। लोग लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं, अदरक का पेस्ट डाल देते हैं। अब मैंने इस तांबे के बर्तन को इस मटकी के अंदर डुबो दिया है। ये देखिए, यह इसके अंदर बिल्कुल डूब गया है। इस, इसके ऊपर मैं अब चपनी रखकर अब मैं इसको करूँगा एयर टाइट। एयर टाइट करके इसको पंद्रह दिन के लिए इसी मिट्टी के अंदर दबा दूंगा। यह एक किस्म से मिट्टी का सोना ही है। जो आपने देखा पीछे मैंने अपने मिर्ची के पौधों का जो ट्रीटमेंट किया, जिसकी मैंने वीडियो अपलोड किया था, उसमें भी इसी ने ही सारा काम किया। इतने अच्छे अमरूद, चीकू आप लोगों ने जो देखे हैं, वो भी उनका भी कारण यही है, उनमें कीड़ा ना पड़ने का कारण भी यही है जो हम इसके अंदर ये फंगिसाइडल का यूज़ करते हैं। आप मिट्टी के अंदर डायरेक्ट भी दे सकते हैं, लेकिन फॉलिकुलर स्प्रे का सबसे ज़्यादा लाभ है। ये अब मैंने इसको मिट्टी से ढक दिया और ढक कर अब इसको पंद्रह दिन के लिए भूल जाएं। जैसा भी आपका वातावरण चल रहा है उसको चलने दें। अब यह पंद्रह दिन के बाद का मैं आपको अपडेट दिखाने लगा हूं। अब मैं आपको इसमें से मिट्टी में से सोना निकाल के दिखाने लगा हूं। अब मैं इस मिट्टी को खोदूंगा और खोद के वो जो मटका हमने दबाया है उस मटके को निकालेंगे, फिर देखते हैं उसमें कितना किलो सोना तैयार हुआ है भाई अपना। ठीक है, तो यह देखिए, यह यह आ गया मटका बाहर। अब मैं इस मटके को बाहर निकालूंगा और उसके बाद आपको दिखाऊंगा कि इसको कैसे हम लोगों ने उसके अंदर क्या प्रक्रिया हुई है। यह देखिए, बहुत बढ़िया और बहुत सस्ता यह फंगिसाइडल है, प्योर ऑर्गेनिक है, शुद्ध जैविक है, किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। काफ़ी खट्टी और तीखी स्मेल ज़रूर आती है, लेकिन बहुत अच्छा काम करता है। मित्र कीटों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता और शत्रु कीटों को दूर भगाता है। मिट्टी में डालो तो मिट्टी की ताकत को बढ़ाता है और ऊपर स्प्रे करो तो कीटाणुओं को दूर भगाता है। यानी कि हर तरह से इसका बिल्कुल लाभ ही लाभ है। अब मैं इसकी रस्सी खोल के इसका जो ये एयर टाइट है इसको खोलता हूँ और दिखाता हूँ अंदर क्या। यह देखिए, बहुत तीखी और बहुत खट्टी स्मेल होती है इसकी। अब यह देखिए, सूरत पे नहीं जाइए जनाब, इसके गुणों पर जाइए। ये जो आपको दिखाई दे रही है ऊपर मोटी मोटी मलाई सी बन गई है, यह लस्सी का और कॉपर का रिएक्शन है। ये थोड़ा हरापन लिए हुए होती है। यह देखिए, इसके अंदर जो हमने नीम की पत्ती, सुहांजने की पत्तियां मिलाई थी, यह दिख रही हैं। ये जो तांबे का बर्तन काला काला हो गया है, इसका कोई समस्या नहीं है। इसको आप निकाल कर नींबू के पानी से या नींबू से थोड़ा सा मल दें तो ये सारा का सारा जो कालापन है वो साफ हो जाता है। ऐसा नहीं है कि वो पात्र खराब हो जाता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं इसको अच्छे से आपस में मिक्स करूंगा, अच्छे से हिलाऊंगा, फिर मैं उसको छानूंगा।
यह तांबे का पत्थर बाहर निकल चुका है। अब मैं इसको अच्छे से मटकी के अंदर हिला रहा हूँ। यह देखिए, पत्तियां भी इसके अंदर ही हैं। अब इन पत्तियों को मसल निचोड़ कर हम छान लेंगे। पत्तियों को निकाल कर आप बाहर डाल दें, वेस्ट कर दें उसको। और बाकी जो आपका सारा लस्सी है जिसके अंदर सारे गुण आ चुके हैं, तांबे के, नीम के, सुहांजना के, उसको आप प्रिजर्व कर लिए, उसको आप स्टोर करके रखें। और स्टोर करने के टाइम में आप प्लास्टिक के कंटेनर्स का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन मैं ये कहता हूं कि बनाने के समय में तो मिट्टी के पात्र का ही प्रयोग करें। यह देखिए, यह फंगिसाइडल तैयार है। अब मैंने इसको अच्छे से अपने कंटेनर में जिसमें स्टोर करके रखना है उसमें पहले अच्छे से हिला लिया है। हिलाकर अब अगर आप बड़ा कंटेनर यूज़ कर रहे हैं तो आप उसको, इसकी जो तरीका है इस्तेमाल करने का, 15 लीटर में आप 500 एम एल, 250 से 500 एम एल का आप लस्सी का स्प्रे डाल लें और उसको अच्छे से फॉलिकुलर स्प्रे करें, पत्तों के ऊपर भी करें, पत्तों के नीचे भी करें। यह देखिए, यह मैंने अपना इसमें डाल लिया है। थोड़ी सी हवा के लिए जगह छोड़ दें, बाकी को स्टोर करके इसको कवर करके अब जहाँ पर ज़्यादा धूप ना आती हो, कड़कती धूप के अंदर इसको नहीं रखें, इसको किसी छायादार जगह पर रहें, रखें। और जैसा जैसा आपको प्रयोग करने की जरूरत पड़े उस तरह से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूं कि छोटे स्प्रेयर में मैं इसको कैसे प्रयोग करता हूं। यह मेरा एक डेढ़ दो लीटर का स्प्रेयर है। इसमें मैं, ये मेरा मेजरिंग ऐप है, इसमें मैंने ये पच्चीस एम एल का कैप है, इसमें पच्चीस पच्चीस एम एल का अंदाजे से मैं दो बार डालूंगा, डेढ़ से पौने दो लीटर पानी इसमें आएगा, थोड़ा हवा के लिए भी स्पेस रहेगा। यह मैंने थोड़ा सा अंदाजे से और डाल दिया है। और अब मैं आपको इसका स्प्रे भी करके दिखाऊंगा। यह देखिए, बाकी मैंने प्रिजर्व करके रख लिया है। अब मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ पानी, डेढ़ दो लीटर पानी हो गया। डेढ़ दो लीटर में 40 से 50 एम एल मैंने अपना ये लस्सी का जो फंगिसाइडल तैयार किया है उसको डाल लिया। इस तरह से छोटे स्प्रेयर से आप ऐसे कर सकते हैं और बड़े स्प्रेयर से मैंने बताया कि 15 लीटर में 500 एम एल के करीब। कड़ी पत्ता पे इसका बहुत अच्छा रोल है। यह देखिए, इस तरह से आप इसका प्रयोग करें और यह बहुत अच्छा है, आप सभी इसका प्रयोग करें। वीडियो पर अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और कृपया चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।